एक ये लेता हूँ, ये संडी ब्रिज है, थोड़ा सा पुराना है, थोड़ा सा पुराना है तो आपको पता है कि इसमें शायद कहीं ना कहीं वो सीडी वाली आईसी आ जाती है, है ना। तो इसमें देखते हैं क्या है कॉन्सेप्ट। ये आपका एसी फेट हो गया। गेट बाइसिंग के लिए क्या है, वन मेगा वन मेगा मतलब अगर आप ट्वेंटी वोल्ट की सप्लाई दे रहे हो तो टेन वोल्ट यहाँ पे बन जाएगा, टेन वोल्ट बन जाएगा, मॉसफेट मेरा ऑन हो जाएगा। अच्छा, P channel MOS on, MOSFET का ऑन होने के लिए क्या चाहिए,
Zero volt.
Negative चाहिए। मतलब ये आपको ध्यान रखना, थ्रेशोल्ड वोल्टेज होता है वो हमेशा नेगेटिव में चाहिए। वीजीएस इसका क्या चाहिए, नेगेटिव चाहिए। वीजीएस इसका नेगेटिव चाहिए, तो नेगेटिव हो गया, दस माइनस बीस माइनस टेन वोल्ट का थ्रेशोल्ड है, ये आपका ऑन कंडीशन में आकर के आगे काम कर जाएगा। ये तो आपने समझ लिया। दूसरा क्या है, ये मेरा एसी फेट था, इससे आगे बढ़े डीसी इन एस एस, और जब आप इस पे आए अगले वाले मॉसफेट पे, आरबी फेट पे, तो आरबी फेट पे आपको क्या लगा है, यहाँ पर भी पी चैनल लगा हुआ है। तो पी चैनल के हिसाब से देखो ये गेट बाइसिंग इसकी कौन कंप्लीट कर रहा है, लिखा है डीसी ब्लॉक जीसी, वही सीडीआईसी है ना, ये सीडीआईसी वाला कॉन्सेप्ट हो गया। ये डीसी ब्लॉक जीसी को लेकर के आप देखोगे, ये मेरी आ गई सीडीआईसी आ गई। तो सीडीआईसी का बाईपासिंग मैं आपको समझा चुका हूं कि इसके साथ क्या सलूक करना है। एक तो ये, और दूसरा क्या था, दस नंबर पिन। दस नंबर पिन किसके लिए, ये रहा बीच में जो ये आ जाता है ड्रेन, यहां तक तो हमने इसको क्लियर किया ही हुआ है, ठीक है ना। आगे बढ़ा, मतलब सीडीआईसी के बाईपासिंग को लेकर के हमने दो पॉइंट्स हमने पहले भी समझ रखे हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे जब मैं जा रहा हूँ, चार्जिंग में दो मॉसफेट लगे हैं, मेन मॉसफेट एक सपोर्टिंग लगा हुआ है, यहाँ पे लिखा है we charger. बताओ मेरे को एनबीडीसी है या हाइब्रिड है ये कॉन्सेप्ट, क्या लग रहा है आपको, ये एनबीडीसी कॉन्सेप्ट है हाइब्रिड कॉन्सेप्ट है, इसको देख के? क्योंकि देखो ये we charger लिखा है यहाँ पे। अब अब आपको इसमें जब डाउट है ना एनबीडीसी की हाइब्रिड, तो देखो आपका एक पॉइंट ये भी हो जाता है सीएलआर। सीएलआर के आगे क्या लिखा है, पावर सोर्स। आप ये देख लो कि कोई भी मॉसफेट क्या मेरा इससे कनेक्टेड है, तो मैं इसको जब लेके जाऊंगा ना we charger को, देखो ये we charger को मैं आगे लेके जा रहा हूँ, ये लिया, कॉपी किया, पेस्ट किया, आगे लेके गया we charger point. ये देखो कहाँ जा रहा है पहले, क्योंकि मेरे को बैटरी कनेक्टर तक पहुंचना है। बैटरी कनेक्टर ये आ गया यहाँ पे, देखो ये we charger यहाँ भी आ रहा है भाई साहब, we charger यहाँ भी आ रहा है। मेरा बैटरी कहाँ कनेक्ट है, मतलब बैटरी का कनेक्टर कहाँ है, अब इस पे आ रहा है। बैटरी का कनेक्टर जो है मेरा, लेके आने दो, कहीं ना कहीं बैटरी कनेक्टर शायद ये है, एम बैट प्लस, ये जो लिखा हुआ है एम पी बैट प्लस, पहले कंफर्म कर लो। हाँ कंफर्म हो गया मेरा एम बैट वन। तो यहाँ पर टोटल दो बैटरी के कनेक्शन है, अगर गौर से देखोगे दो बैटरी का कनेक्शन है, एक एम बैट प्लस और एक क्या है पी बैट प्लस। मतलब क्या होता है ना, लेटीट्यूड के कुछ बोर्ड ऐसे हैं जिसमें कि दो बैटरी के कनेक्टर्स दिए रहते हैं, है ना, एक प्राइमरी बैटरी और एक सेकेंडरी बैटरी। तो दो कनेक्टर आते हैं, तो उसके लिए आपको दो पॉइंट है, एम बैट प्लस और पी बैट प्लस। तो मेरा इसका बर्थ प्लेस कहाँ है, एम बैट और पी बैट, ध्यान रखना एम बैट और पी बैट का बर्थ प्लेस। तो देखो एम बैट प्लस का बर्थ प्लेस इधर है, पी बैट का बर्थ प्लेस इधर है। मतलब आप जिधर बैटरी लगा के रखोगे, या तो मेरी ये लाइन काम करनी है या फिर मेरी ये लाइन काम करनी है, करेक्ट। ये दो लाइन हो जाती है काम करने के लिए, ठीक है ना। यहां पर जो वोल्टेज आएगा भी चार्जर, करेक्ट, ये तो मेरी हो गई सीरीज वाली लाइन। और मेरा डिस्चार्जिंग वाला है क्या किधर ही, तो जरा इधर भी देखने दो। देखो यहां पर क्या लिखा है, पावर सोर्स। देखो पहले बता रहा हूं, ये सर्किट लेटीट्यूड मॉडल का है। दो बातें हो सकती है, या तो समझना है तो समझ लो, या तो समझना है तो समझो, और जो ना समझो भाई इस मॉडल का आप कभी भी चार्जिंग का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं कर पाओगे, समझ गए ना। और दूसरी बात, जैसे कि मैंने बोला C D three three zero one को बाईपास किया जाता है। जनरली क्या होता है, डाटा अवेलेबल है, डाटा मार्केट में मिल जाता है, डाटा देख के कर लेते हैं। लेकिन डाटा देख के कर लिया तो कौन सा तीस मार्क खां बन गया आप। डाटा आपके पास है, आपने कर लिया, डाटा मुझे मिलेगा मैं कर लूंगा। मैं कह रहा हूं डाटा आपके पास है तो कोई तीस मार्क खा नहीं है आप, है ना। फिर तो हर कोई तीस मार्क खा है जिस जिसके पास वो डाटा है, वो एक्सपर्टाइज नहीं है। असली मोटिव तब है कि मैं डाटा नहीं देख रहा हूं, मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर वो डाटा में बाईपासिंग है, भाई किसी ने तो किया होगा ना डाटा बाईपास, उसने कौन सा दिमाग लगाया कि वो समझ गया कि कैसे कैसे किस पिन को मेरे को करना है। वो सारा का जवाब आपको यहाँ मिल जाता है, उन सभी चीजों का जवाब यहाँ पे मिल जाता है। तो अब देखो चीजों को समझना जरा थोड़ा सा थोड़ा सा लेंथी है प्रोसेस, लेकिन समझा रहा हूं मैं। ये पावर सोर्स है, मतलब यहाँ पर मेरा बना था बीस वोल्ट। अब बीस वोल्ट जो है मेरा इधर भी आ रहा है भाई साहब, बीस वोल्ट इधर भी आ रहा है, है ना, बीस वोल्ट मेरा इधर भी आ गया। ये डॉक पावर बार है, इसको आप छोड़ के चलो, क्योंकि डॉक पावर बार किसके लिए होता है, वो डॉकिंग के लिए, तो डॉकिंग जनरली यूज नहीं करते हैं। तो मेरा ये पावर सोर्स से यहाँ पर बीस वोल्ट आएगा, बीस वोल्ट यहाँ आएगा। और अब देखो इस मॉस्फेट को क्या करना है, ये कौन सा मॉस्फेट पहले समझने की कोशिश करो, क्या लग रहा है, ये पी चैनल है ना, ये लास्ट में जो लिखा हुआ है सेवन नाइन देख के मैंने बता दिया पी चैनल है, ये भी पी चैनल है। तो अब ये बताओ कि अगर यहाँ पर बीस वोल्ट बना, कहां से बना, बिन के सी एल आर पे बीस वोल्ट था, वो बीस वोल्ट यहां पर आ गया, इसके साथ क्या सलूक किया जाएगा, तो इसको रखा जाएगा ऑफ कंडीशन में। ये मेरा क्या है, डिस्चार्जिंग मॉस्फेट है, इसको क्या रखा जाएगा, ऑफ कंडीशन में। अगर इसको ऑफ नहीं रखा गया तो भाई साहब बीस वोल्ट इधर आ गया और इधर बीस वोल्ट आ गया, तो देखो आराम से ये डायोड पोजीशन तो यहाँ पर ये वाली है भाई, ऐसे ही होता है ना डायोड पोजीशन, ये बीस वोल्ट कहाँ पहुंच जाएगा, आपके बैटरी पे पहुंच गया, तो हो गया क्या, ओवर वोल्टेज, ओवर वोल्टेज हो गया। तो ये सेंस करेगा चार्जिंग आईसी, चार्जिंग आईसी बोलेगा मैं एसी ओके नहीं आगे जाने दूंगा, एसी ओके आगे नहीं जाएगा, बोर्ड आपका ऑन नहीं होगा, करेक्ट। तो यहां पर ये जो दो मॉस्फेट है, अब बोलोगे सर दो मॉस्फेट क्यों है, तो सिंपल है, एक प्राइमरी बैटरी के लिए और एक सेकेंडरी बैटरी के लिए, दो है। आप चाहो तो एक को लेके चलो, दूसरे को आप छोड़ के चलो, मान के चलो मैं इसको छोड़ के चलता हूं, है ना, ताकि मेरे को कंफ्यूजन ना हो। मैं ले लेता हूं पी बैटरी जो लिखा ना, इसको लेके चलता हूं, तो इस पूरी लाइन को मैं भूल जाता हूँ। इस पूरी लाइन को अगर मैं भूल जाता हूं तो मेरा बीस वोल्ट यहां पर आ रहा है, करेक्ट। तो गेट पर क्या होना चाहिए, क्योंकि मेरे को इसको क्या रखना है, ऑफ रखना है। तो गेट पर मेरे को हाई वोल्टेज ही चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि पी चैनल कब ऑफ हो जाता है, जब वी जी एस आपका नेगेटिव ना हो, मतलब जो वोल्टेज सोर्स पे दे रहे हो वही वोल्टेज अगर गेट पे आ गया तो क्या हो जाएगा, ये कट ऑफ मोड में आ जाएगा। तो मेरे को इसको कट ऑफ रखना है। अब कट ऑफ रखना है तो यहाँ पर हाई वोल्टेज आएगा, वो हाई वोल्टेज कौन भाई साहब देगा, तो ये जो हाई वोल्टेज है उसका जवाब है आपके पास ये, वो हाई वोल्टेज कौन देता है, तो ये देता है। देखो उसका जवाब ऐसे है, ये हाई वोल्टेज जो आता है ना यहाँ पे, ये ऐसे आता है, कौन दे रहा है? ये बीस नंबर पिन। कौन सा? यही सीडीआईसी का बीस नंबर पिन। यहां पर क्या प्रोवाइड करेगा? High voltage. तो हाई वोल्टेज क्या, तो ये कट ऑफ हो गया। अब आप देखो सीडी बाईपासिंग का तीसरा ट्रिक, दो ट्रिक आपको बता चुका हूं, अब ये तीसरा ट्रिक है। तीसरा ट्रिक है कि अगर मेरी आईसी जल जाती है और मैंने इसको हटा दिया, हटा दिया तो क्या ये मेरा हाई रह पाएगा? नहीं रह पाएगा ना। ये क्या हो जाएगा भाई, जीरो वोल्ट हो गया ना, जीरो वोल्ट हो गया। और दूसरी बात आप देख रहे हो यहाँ पे ऑलरेडी एक रजिस्टर डाल के इसको लो कर दिया, और आपको मैंने पहले बताया अगर पी चैनल के गेट के साथ एक रजिस्टर लो कर दिया तो ये क्या हो जाएगा, टर्न ऑन हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। ऑन होकर के क्या करेगा, बीस वोल्ट यहाँ पर आ गया, और ये बीस वोल्ट अगर यहाँ आ गया तो बीस वोल्ट आराम से बैटरी पे पहुंच गया, तो फिर ये खतरा पैदा हो गया बैटरी के लिए। तो अब अगर आप सीडी बाईपास करते हो तो भाई साहब आपको यहाँ पर भी बनाने हैं बीस वोल्ट, ताकि मेरा ये रहे कट ऑफ में। तो उसके लिए क्या करोगे, तो सीडी बाईपासिंग का तीसरा ट्रिक, दो ट्रिक आपको समझा चुका हूं। तीसरा ट्रिक ये है कि जब आप इस आईसी को हटा देते हो तो ध्यान रखना आपको बीस बीस नंबर पिन, इस बीस नंबर पिन और ये एक नंबर पिन को कर लेना जंपर। एक नंबर पिन और बीस नंबर पिन को क्या करना आपको, जंपर। अब बोलोगे सर एक नंबर पिन बीस नंबर पिन को जंपर करने से होगा क्या, तो एक नंबर पिन आपके सामने है, क्या लिखा हुआ है, डीसी इन, और डीसी इन मेरा कहां से चालू हुआ था, तो ये आपका जवाब है इधर देखो, डीसी इन मेरा जो चालू हुआ था ये तो मेरा जहां एडाप्टर था वहीं से डीसी इन चालू हो गया था। देखो ये रहा, मतलब जैसे आपने यहां पर पावर कनेक्ट किया, यहां पे जो बीस वोल्ट बना वो सीधा किधर पहुंच गया, ये पहले यहां पर आके मौजूद हो गया। ये जो मेरी डिस्चार्जिंग वाली आईसी थी सीडी के साथ साथ यहां पर आ गया बीस वोल्ट, समझ गए ना कैसे आ गया। तो आपने इसको हटा दिया है, हटा के आपने कर दिया जंपर, किसको किसको, एक नंबर और बीस नंबर को। तो ये आपका हो गया सीडी आईसी bypassing का तीसरा ट्रिक, है ना। पहला ट्रिक आपको मैंने बता दिया आरबी फेट की गेट बायसिंग को लेकर के। दूसरा ट्रिक क्या था, सीएलआर के पास जो वो मॉसफेट है उसको लेकर। तीसरा ट्रिक आपका ये है, है ना। कोई डाटा लेने की जरूरत नहीं, आप आराम से इसको दे। अगर डाटा नहीं भी मिलता है, जैसे पर्टिकुलर किसी मॉडल का डाटा नहीं मिलता फिर तो बंदे फंस जाते, और ये केस काफी आता है, ये केस आपको काफी आते हैं। लेटीट्यूड मॉडल जब भी किसी के पास आता है ना, सीडीआईसी जली मिलती है, जली मिलती है, ट्रैक जला हुआ है, ट्रैक जला हुआ है तो दूसरी सीडीआईसी लगा नहीं सकते हो। अगर दूसरी सीडीआईसी लगाना भी है तो मान लीजिए हम दिल्ली में है तो तुरंत सीडीआईसी मेरे को अवेलेबल हो जाएगी। अब आप बैठे हो कहाँ पे, नागालैंड में, तो फिर सीडीआईसी कहाँ से लाओगे नागालैंड में, दिल्ली से मंगाओगे, आने में छह दिन लग जाएंगे आपको।
समझ गए ना। तो छह दिन में आपका कस्टमर तो बैठा रहेगा ना, तो आप क्या ट्रिक लोगे? क्या मेरे पास कोई ऐसा ज्ञान है कि मैं सीडीआईसी को बाईपास कर सकूं? तो है ज्ञान। बहुत से लोग क्या करते हैं, डेटा देते हैं, डेटा प्रोवाइड करते हैं, हम भी डेटा प्रोवाइड कर देते हैं, है ना। लेकिन एक ही कंडीशन पे डेटा प्रोवाइड करते हैं कि जब आपको रिक्वायरमेंट है तब आप डेटा मांगो, डेटा दे देंगे। लेकिन चलो मैंने डेटा आपको दे भी दिया है ना, डेटा लेकर के आपने काम कर भी दिया, तो मेरा ये कहना है एक्सपर्टाइज तो नहीं हुई ना ये। आपके लेवल पे और भी बंदे हैं ना, सबको फिर ये ट्रिक पता है। आप डिफरेंट नहीं होना, डिफरेंट कब हुए? अरे डेटा को पूछता कौन है, गुरुजी ने डेटा नहीं भी दिया तो कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे खुद अपने दिमाग से काम कर सकता हूँ। तो ये आपका सीडीआईसी bypassing का तीसरा ट्रिक है, आपको ध्यान रखना है। तीन ट्रिक हो गए, इस मॉस्फेट का कहानी हमारा हो गया। अब आ जाओ जरा इसके पास, क्या इस पे भी हमें कुछ करना पड़ेगा? क्योंकि देखो अगर बैटरी को चार्ज करना है, मान लीजिए हमारा कंडीशन है तीन सेल का कंडीशन है, तो यहाँ पर बन जाएगा आपका मान के चलो तेरह वोल्ट। अब ये तेरह वोल्ट अगर यहाँ पर आता है तो थोड़ा सोचना है आपको, ये क्या है मेरा पी चैनल ही है, सोर्स पे आपने डाला, गेट मेरे को क्या चाहिए, लो में चाहिए ना, लो में रहेगा तभी ऑन होकर के वोल्टेज इधर आकर के कहाँ पहुंचेगा, इधर आके वो वोल्टेज पहुंचेगा इधर, और इधर जब पहुंच गया तो देखो यहाँ पे डायोड पोजीशन आपकी ये वाली है, डायोड पोजीशन आपकी ये वाली है। तो पी चैनल का आपको मैंने बता रखा है, रिवर्स कंडीशन में जब ये सॉरी फॉरवर्ड कंडीशन में जब पी चैनल है है ना, तो इसका जो गेट है, ठीक है ना, इसका जो गेट रहेगा, इसके गेट के पास क्या कहीं पे ग्राउंड की कनेक्टिविटी है? तो भाई साहब ग्राउंड की कनेक्टिविटी है, लेकिन उसके लिए ये मॉस्फेट है, है ना। तो अगर इसको ग्राउंड कर दिया जाए तो ये इधर पास कर जाएगा, तो यहाँ तो ये ऑन हो जाएगा। तो इसको भी ट्रिक को देखेंगे ये कैसे होगा। फिलहाल मेरा क्या है ये वाला हिस्सा, तो ये वाला हिस्सा जरा देखो, यहाँ तेरह वोल्ट है, तो ये मेरे को क्या चाहिए, लो पे ही चाहिए ना। क्या इसका कनेक्शन सीडीआईसी से है, पहले वो देख लो। मैं पहले देखूंगा क्या इसका कनेक्शन सीडीआईसी से है। तो ये क्या लिखा है, चार्ज पीबैट, जरा मैं देखता हूँ यहाँ पे चार्ज पीबैट, क्योंकि अगर मैं सीडीआईसी हटा रखा हूँ तो क्या यहाँ पर मेरे को कोई बाईपासिंग करनी पड़ेगी। तो मैं आया, इसका सीडीआईसी से लेना देना नहीं है, इसका सीडीआईसी से लेना देना नहीं है, तो चलो यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना, आगे बढ़ जाएंगे हम। क्योंकि आप बोलोगे गेट गेट कैसे लो होगा, तो यहाँ पर किसका रोल है गेट को लो करने में। देखो यहाँ पर आपको तेरह वोल्ट आ रहा है ना, ये डिवाइडर बन जाएगा, इसका जो गेट लो करेगा उस किसका काम है, ये आयो से कनेक्ट था, ये आयो का काम बन जाएगा। तो चलो यहाँ से ये ऑन हो गया, वोल्टेज मेरा तेरह वोल्ट इधर आ गया, और जब यहाँ आ गया तो अब इसका गेट कैसे लो होगा, है ना। तो इसके गेट को लो करने के लिए एक ये है, इधर तो कैपेसिटर है, ये मेरे को ऑन कंडीशन में चाहिए तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, कनेक्शन ये वाला बैठ जाएगा। तो ये ऑन करने के लिए जरा इसको अब देखता हूं मैं, क्या यहाँ पर मेरे को सी डी आई सी की बाईपासिंग करनी पड़ सकती है। तो इसके कनेक्शन को देख रहा हूँ, ऐसे लिया, इसको ऐसे दिया, तो ये ऑन कैसे हो रहा है, क्या लिखा है, चार्ज एनेबल। अभी चार्ज एनेबल जरा देखने दो, कॉपी कॉपी करके पेस्ट किया, क्या मेरा ये सी डी आई सी से कनेक्टेड है? बस देखना, ये भी नहीं मेरा कनेक्टेड है, ये किससे कनेक्टेड है, आईओ चिप से। तो लो मेरा बात बन गया। मेरे को इस वाले बोर्ड में टोटल कितने ट्रिक आजमाने हैं, टोटल तीन ट्रिक आजमाने हैं सी डी आई सी को बाईपास करने के लिए।